गुड मॉर्निंग दोस्तों, सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार, बड़ों को मेरा सादा प्रणाम। आशा करता हूँ आपका दिन आज का बहुत मंगलमय हो। और आज हमारी ज़िंदगी में भी एक ख़ास दिन है। आज हमारा तारीख है सितंबर सिक्स और हमारे डे ट्रिप का डे है ट्वेंटी थर्ड। और आज हम यहाँ Kyutun से ड्राइव करने वाले हैं Khorgos, K H O R G O S. Khorgos एक बॉर्डर पोस्ट है जहाँ से हम Kazakhstan में कल घुसेंगे। तो आज हम China border पे, जस्ट चाइना के अंदर 15-16 किलोमीटर अंदर हम रुकेंगे और कल सुबह हम Kazakhstan कूच करेंगे और वहाँ से जाएंगे अलमाटी। तो बॉर्डर का चेक इन होना, बॉर्डर के ऊपर गाड़ी का थर्ड पार्टी इंश्योरेंस लेना, ये सब चीज़ें मैं आपको कल देखने को मिलेंगी। और बहुत सारे मेरे प्यार चाहने वाले प्यारे सब्सक्राइबर्स को इंतज़ार है Kazakhstan देखने का। कुछ लोग बोल भी रहे थे कि मेरे पास माइक नहीं है, मेरे को माइक ले लेना चाहिए। मेरे पास है माइक दोस्तों, DJI mic आज मैंने लगाया, आप देख सकते हैं मैं कैमरे से काफ़ी दूर हूँ और ये मेरे यहाँ माइक लगा हुआ है। बस यही है कि टाइम नहीं मिलता है इतना ज़्यादा उसको यूज़ करने का। तो आज मैंने कहा चलो, जो लोगों को लग रहा है कि आवाज़ ठीक नहीं आ रही है, माइक नहीं है, तो मैं उनको दिखाता हूँ कि माइक है मेरे पास। कभी मैंने सोचा था तो मैंने माइक भी लिया था, 360 डी ए, 360 कैमरा भी है मेरे पास और गिम्बल भी है, लेकिन बस वो यूज़ नहीं करता हूँ। फ़र्क पड़ जाता है ना दोस्तों, एज के साथ टेक्नोलॉजी इतनी नहीं हम लोगों को कंफर्टेबल लगती है। तो आप जैसे मेरे को कह रहे थे हेलो हिनो एंड अभी मैंने ठीक बोला ना, हिनो निहाओ, हिनो निहाओ, निहाओ बोलना था, फिर मैंने गलत बोला <laughs> तो मेरे को निहाओ ही बोलना था, तो गड़बड़ हो रहा है हमेशा। तो एनीवे, तो मैं अब जा रहा हूँ ब्रेकफास्ट करने के लिए। सुबह के 8 बजे हैं और मैं तो रेडी होके गाड़ी में अपना सामान ले आना है। 9 बजे हमें कूच करना है, देखते हैं 9 बजे हम समय से निकलते हैं नहीं। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ ब्रेकफास्ट स्प्रेड देखने के लिए। और मैं पता है मैं कभी-कभी जानबूझ के भी बोलता हूँ आप लोगों को थोड़ा सा इंटरेस्ट बनाने के लिए। ओके, मिलते हैं ब्रेकफास्ट रूम में। ये यहाँ का डाइनिंग हॉल है। बेसिकली इस होटल में कोई रेस्टोरेंट नहीं है और बहुत सारे चाइनीज़ टूरिस्ट भी आ रहे हैं। और देखो सुबह सुबह सब रेडी होके अपना ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। हमारे बंदे अभी आने में थोड़ा सा समय है। और यहाँ पे आपको मैं ब्रेकफास्ट स्प्रेड दिखा रहा हूँ एज यूजुअल। तो ये देखिए बॉइल्ड एग्स हैं, ये कुछ चीज़ें हैं जो मेरे को नहीं मालूम है। खरबूजा मेरे को समझ में आ रहा है, वेजिटेबल्स हैं, इनकी लोकल ब्रेड है, कॉर्न है, ये स्वीट पोटैटो है, नूडल्स हैं। अब ये वेज है नॉन वेज है अभी नहीं मालूम है। ये शायद टोफू है और ये चिकन लग रहा है मेरे को। और इधर पॉरेज है, सूप है। ये लोग ना सोया मिल्क और ऑर्डिनरी मिल्क और ये चीज़ें इनको बहुत पसंद है। यहाँ पर मेरे को इतना ज़्यादा सोया मिल्क में इंटरेस्ट नहीं लगा, तो अब जो है उससे काम चलाते हैं। आज ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी नहीं है और अलग से मिल्क शायद इन तीनों बाउल्स में होगा, अभी तो दिखाई नहीं दे रहा। तो आज वो जो मेरे को ग्लास भरना था ड्राई फ्रूट का, वो वाला प्रोग्राम फेल हो गया। वैसे ड्राई फ्रूट हमारे पास खुद भी है, हम उससे भरते हैं अभी।
तो मैं अपना ब्रेकफास्ट शुरू मेरा आज का ब्रेकफास्ट स्प्रेड है।
ये करता हूँ अभी।
दो एग्स हैं, कॉर्न है, ये कुछ कुछ वेजिटेबल्स हैं और ये चॉपस्टिक्स हैं। मैं अभी चॉपस्टिक से खाना सीख गया हूँ। ये पूरा प्लेट मैं चॉपस्टिक से खाली कर दूंगा। और ये मैंने सूप ले लिया था। और आज ड्राई फ्रूट्स नहीं है, मैंने इसके अंदर एक फ्रूट खरबूजा टाइप का जो है ना वो वो भर लिया है लंच के लिए, ये ऑन the go. और आज मेरे सामने बैठने वाली है शेरॉन, मैं उससे आज का प्रोग्राम पूछता हूँ अभी जब वो टेबल पे आ जाती है। ये बाकी स्प्रेड है, बाबूराम जी भी उधर से आते हुए नज़र आ रहे हैं सफ़ेद बालों में। तो ये वैसे ना ये जानबूझ के जो हमें ज़बरदस्ती वेजिटेबल्स खानी पड़ रही है ना, इससे बेक बढ़िया तो हो रहा है, पेट तो आपका सही चल रहा है। तो ये ब्रेड बटर थे तो ये अच्छा है। वो अलग बात है कि ब्रेड बटर ज़्यादा मेरे को अच्छा लगता है, लेकिन मजबूरी में ये खाना इनडायरेक्टली पेट के लिए अच्छा हो रहा है।
Hello.
And we are going to Khorgos and approximately how much how much
Yesterday.
चार सौ किलो।
distance? 420.
नहीं नहीं,
420 kilometer. Yeah.
And how is the road condition?
Highway mostly.
Nice road, na? Yesterday was the best.
Yeah.
Four lane.
Yes, it's wide, four lanes.
Yeah, very wide.
Yeah. Through G30 today, the same to the border, G30. Yeah.
G30 again. Okay, so
Yeah, G30.
G thirty border तक जाता
G30 goes to the border.
G30, you know what the G30, G30 is from east of China to west of China.
Okay.
है।
So,
जैसे अपने में एनएच होता है वैसे इनके में जी है।
हाँ जी है। एस भी मैंने देखा ना, S.
yeah, G30. S means a small uh, provincial road.
Okay,
Country country
Uh, from this province to that province.
provincial road. Yeah.
So it begins with S. G is uh, G G in red color means the national road. G in green color, that's the highway.
Okay.
Uh,
So G in green color is a highway and G in red color is a national road.
yeah. National road is for free, but it's you know one way come, one way go.
Okay.
So
Okay, national road is free and the green one and that the highway you have to pay tolls.
uh, yeah, you have you have to pay.
Yeah. तो रोहित जी, आज तो हम बॉर्डर के पास रुकेंगे। वहाँ का कुछ पता आइडिया, टेम्परेचर, ऑल्टीट्यूड? ठीक है, नॉर्मल। जैसे अभी तक तो हम लोग को दोस्तों बड़ा नॉर्मल टेम्परेचर मिला। ये तरपन बिलो सी लेवल था। अच्छा, मेरी घड़ी में कुछ गड़बड़ था, या तो मैंने माइनस साइन देखा नहीं, मेरी घड़ी में 80 दिखा रहा था, तो इट भी माइनस एट्टी।
minus eighty.
हाँ, मैंने I miss the minus sign somewhere. चलो दोस्तों, अब मिलते हैं, गाड़ी को पहले पैक कर लेता हूँ मैं, फिर मिलते हैं आपसे। आज सुबह हम 10 बजे निकले, एज यूजुअल थोड़ा सा लेट, और अब हम जा रहे हैं फ्यूल लेने के लिए गैस स्टेशन, और फिर उसके बाद हमें निकलना है खरगोश। के के से शुरू होता है, एक हरगोस भी है, हरगोस Kazakhstan साइड पे है और खरगोश आपका चाइना साइड पे है। तो अभी फ्यूल लेते हैं, दिखाता हूँ मैं आपको कितना डीजल हमारा आया। डीजल भरना शुरू हो गया है और यहाँ पे डीजल की कॉस्ट पूरे चाइना में अभी तक सबसे कम मिली है, 7.04 युआन।
तो 7.95 से शुरू होते होते गिरते गिरते 7.04 आ गया है। और यहाँ पे भी हम कैश ही देंगे, कार्ड यहाँ कोई लेता ही नहीं है फ्यूल पंप पे, गैस स्टेशन पे। अभी देखते हैं टोटल डीजल कितना आएगा, मेरा अप्रॉक्सीमेट अंदाज़ा है थर्टी के आसपास आना चाहिए। तो हमारा फ्यूल आया thirty eight point three six litre, जिसके लिए हम 270 युआन देंगे और रेट है 7.04 और जगह का नाम है क्यूटॉन और हम जा रहे हैं खरगोश। डीजल लेने के बाद 4.3 किलोमीटर्स के बाद हमारा टोल आ गया और हम जी थर्टी पे एंटर करेंगे और यहाँ हमें मिल रहा है कार्ड। तो इधर हमें मिलेगा कार्ड और उसके बाद जब हम जी थर्टी छोड़ेंगे तो फिर हमको मिलेगा, हमको पैसा देना पड़ेगा। तो पहला टोल आया फोर किलोमीटर्स होटल के बाद, डीजल भरवाने के बाद, और हमने हमने यहाँ पे अपना गाड़ी का नंबर प्लेट दिया और उसके बाद हमें मिला कार्ड। अब ऑल द वे हम अगले 400 किलोमीटर रहेंगे जी थर्टी हाईवे पे, यहाँ से राइट टर्न लेंगे और जी थर्टी हाईवे पे चिपके रहेंगे उसके बाद हम कंटिन्यूसली, और हम पहुँच जाएँगे Kazakhstan border, जिसका जगह का नाम है खरगोश। इस समय हम हाईवे जी थर्टी पे हैं। जैसा कि आज आपने सुना शैलॉन सुबह बता रही थी, जी जी का मतलब है हाईवे, और रेड में, ग्रीन में लिखा हो तो हाईवे, रेड में लिखा हो तो नेशनल हाईवे, और ग्रीन में है तो उसके ऊपर टोल देना पड़ेगा, वो एक्सप्रेस हाईवेज है। तो ये जो जी थर्टी रोड है ना, ये सबसे लंबी है, ये ईस्ट टू वेस्ट पूरा चाइना क्रॉस करती है। तो आज सोचिए कि हमको इसी सड़क पे ही रहना है अगले 420 किलोमीटर। मैंने 118 पे क्रूज सेट कर दिया है और 120 की लेन में इस समय मैं ड्राइव कर रहा हूँ, और आज मेरा गूगल मैप चल रहा है तो मैं थोड़ा सा लिबर्टी लेके आगे निकल आया हूँ, थोड़ा गाड़ी की राइड को एंजॉय कर रहा हूँ। और बीच में 300 किलोमीटर तक हमारा कोई स्टॉप नहीं है। 300 किलोमीटर के बाद एक लेक आएगा जो मेरे को गूगल मैप में दिख रही है, उस लेक पे हमें थोड़ा सा ड्राइव करना है लेक के चारों तरफ, और फिर कोई एक माउंटेन टॉप है उस पर जाना है, और उसके बाद हम बॉर्डर टाउन पे पहुँच जाएँगे। और कल सुबह हम बॉर्डर क्रॉस करके Kazakhstan में घुसेंगे, जिसका सब लोगों को बड़ा बेसब्री से इंतजार है। और जब तक आप इस हाईवे का आनंद लीजिए, कितना मस्त हाईवे है ये। ये देखना आगे ट्रक का जहाज बनाया हुआ है, ये तो अभी तक मैंने देखा ही नहीं था, पहली बार ही देखा ऐसा ट्रक। ऊपर दो दो लाइनें बना रखी हैं गाड़ी की, एक ट्रक के अंदर कितनी सारी गाड़ियां हैं। और गेस करूं मैं ये सारी कारें कहाँ जा रही हैं? ये जा रही हैं Kazakhstan.
253.8 किलोमीटर हम चल चुके हैं, दोपहर के सवा एक बजे हैं और ये अभी हमारा टोल आया, जो पहले हमने काट दिया था, वो अब यहाँ वापस करके अभी पता लगेगा कितना टोल हमें यहाँ पे देना है। आज का पहला टोल हमारा 98 युआन, इसके बाद आगे देखते हैं और ये आगे ही है, आगे है पेट्रोल पंप, यहाँ हम लेने जा रहे हैं एक ब्रेक। 255 किलोमीटर चलने के बाद हमने बायो ब्रेक और लंच ब्रेक लिया है और बाकी गाड़ियाँ भी मेरे पीछे आ गई है। अभी हम कॉफ़ी ले रहे हैं, सोलह युआन की एक कॉफ़ी है, तो हमने दो कॉफ़ी ली है अभी और बाकी लोगों की गाड़ियाँ भी आ गई है। आज हमने गाड़ी को हेलीकॉप्टर बना दिया। मेरे पास गूगल मैप चल रहा था तो मैं आगे आगे निकल आया। मैंने कहा चलो थोड़ा आज लास्ट दिन है चाइना में, थोड़ा ड्राइव को एंजॉय करते हैं। तो आज मैंने गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड को भी टच करके चेक किया, वो कितनी है वो तो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन आज मज़ा आ रहा है काफ़ी ड्राइव करने में। और ये डिपार्टमेंटल स्टोर पे हैं हम और यहाँ हमने कॉफ़ी ली है, अभी कुछ और खाने पीने के लिए भी ले सकते हैं। तो मैंने एक इनकी वही ब्रेड रोटी जो होती है ना गोल वाली, जो मैंने कल भी खाई थी, आज भी मैंने ली है, अच्छी लगी मेरे को। तो अब मेरी कॉफ़ी रेडी हो रही है। मैं बाकी और लोगों से भी मिलता हूँ जो पीछे रह गए थे, अब आ गए हैं। ये मैं और बाबू राम जी ने कॉफ़ी का चेस किया आज, देख लो सब लोग, इनके घर वाले, चाहने वाले। बाबू राम जी बिल्कुल फिट है, एकदम मुस्कुरा रहे हैं, देखो जवान होते जा रहे हैं हर रोज। खाना बनना शुरू हो गया है, लंच ब्रेक। ये देखो कितनी ये आपके छेते विमल के बैग, जिसके अंदर सारे खाने के पैकेट है। और यहाँ पे ग्रेप्स, हाँ ग्रेप वाइन बन रहा है ये।
अरे अभी क्या बना रहे हो? ग्रेप वाइन?
ये देखो यहाँ पे अंगूरों का वो
झुमका, झुमका गिरा
झुमका।
वो पता है ना नासिक में और सबने ऐसे स्टेप आउट कर
रे।
और ये देखो इतना बड़ा राइस, राइस कुकर।
फिर ऐसे क्या करना पड़ता है पता है? वाइन ऐसे बनाना।
वाइन वाइन वाइन
ये जायलो में तो देखो सब लोगों का खाने का सामान ही भरा हुआ है। सारी जायलो का क्या बुरा हाल हुआ हुआ है। यूरोप पहुंचते पहुंचते ही खाली होगी, उससे पहले मेरे को लगता नहीं ये ज्यादा खाली होने वाली है।
ये खाने से ज्यादा विमल का एडवर्टाइज हो रहा है।
हाँ, अरे विमल पान मसाला पहुंच गया लंदन।
<laughs> यूरोप तक पहुंचाना है उसको।
<laughs> तो ये दोनों तरफ छोटे छोटे पहाड़ हैं, उसके ऊपर हल्की फुल्की घास उगी हुई है और बीच बीच में से झांक रहे हैं विंड मिल के सर। ये देखो, ये विंड मिल के सर है। इस समय एक यंग बच्चा मेरी गाड़ी चला रहा है, मैं साइड में बैठा हूँ। तो मैंने कहा थोड़ी सी वीडियो एडिटिंग कर लेता हूँ, नहीं तो फिर पहुँच के ना बहुत प्रेशर हो जाता है और आज थोड़ा सा एक्सप्लोर भी करना है मेरे को बॉर्डर एरिया। तो मैंने कहा थोड़ा सा पहले ही काम कर लेता हूँ, इसलिए गाड़ी किसी और को दे दी चलाने के लिए और मैं काम करना शुरू कर दिया आप लोगों के लिए कि टाइम से वीडियो मिल जाए और मेरे को टाइम से सोने को भी मिल जाए। क्योंकि यूजली रात के दो से तीन बज जा रहे हैं सो, सोते सोते। मेरे को आता नहीं है ना इसलिए टाइम ज़्यादा लगता है थोड़ा सा काम करने में। तो एक ये प्यार प्यारा सा सेक्शन आया भाई ये तो क्या ऐसे कर रहा है गाड़ी चला रहा है। एक लेन में रहो आधा एक टायर इधर आधा आधा गाड़ी उधर ऐसे मत करो। तो ये हो गया आपका आप ले डॉटेड आ गया लाइन चेंज कर सकते हो इमरजेंसी लेना राइट की ना। तो ये विंड मिल्स देखिए कितनी बड़ी है यहाँ पे। इसमें मैंने एक छोटी साइज़ की भी विंड मिल देखी है लेकिन मोस्टली यहाँ बहुत बड़ी बड़ी विंड मिल्स है। ले लो इस लेन में ले लो इसके पीछे। तो अभी मेरे साथ जो गाड़ी चला रहा है ना ये यंग बच्चा है अभी बहुत अच्छी गाड़ी चला रहा है बस थोड़ा सा इसको लगाम इसकी पकड़ के रखनी पड़ती है मेरे को।
पाँच किलोमीटर है भाई।
नहीं तो फिर ये एकदम जोश में आ जाता है फिर उड़ जाता है ये।
नहीं नहीं नहीं
तो थोड़ा सा एक मतलब जवानी का जोश है और बुढ़ापे का तजुर्बा है दोनों एक साथ मिलके काम कर रहे हैं इस समय।
पाँच किलोमीटर बाकी है।
पाँच किलोमीटर बाकी है हमारा एक व्यू पॉइंट आने वाला है कोई लेक है।
तीन सौ हुआ है।
तो लेक के व्यू पॉइंट पे हमें रुकना है अभी और देखना है उसको। अभी तक हम टोटल 300 किलोमीटर चल चुके हैं अब ज़्यादा डिस्टेंस नहीं बचा 120 बचा है। एक्सप्रेस वे के राइट साइड पे जो आपको ये बिल्डिंग्स दिख रही है ना पार्किंग लॉट है शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं बसेस लगी हुई हैं। क्यों लगी हुई हैं? देखो ये एक बहुत ही खूबसूरत बहुत ही बड़ी लेक आपको नज़र आ रही है। तो इस लेक के चारों तरफ़ आप ड्राइव कर सकते हो इसको देखने के लिए लोग यहाँ आते हैं। लेकिन हमारे ऑर्गेनाइजर्स ने डिसाइड किया है कि हम आगे बढ़ेंगे क्योंकि इसका टिकट बहुत महँगा है। करीब डेढ़ सौ युआन लग जाएगा सबका। तो बोला कि आप यहीं से हाईवे से ही इसको देख लो और इसके चारों तरफ़ ड्राइव करने के लिए 95 किलोमीटर और आपको लंबा ड्राइव करना पड़ेगा। तो अब हमने यहाँ पे रुक नहीं रहे बस अब यहाँ से हम आगे निकल रहे हैं। बस मैंने गाड़ी से निकल के एक छोटा सा शॉट लिया आपको दिखाने के लिए लेक के लिए। कुछ कुछ ये पेंगोंग लेक की तरह लग रही है। तो जो लेक के बारे में मैं आपसे बात कर रहा था उसको आप देख लीजिए। मैं गाड़ी के अंदर से ही बैठे बैठे इसको क्लिक कर रहा हूँ। वैसे तो हम नीचे जाते हैं तो वहाँ पे रुक सकते थे, लंच ब्रेक यहाँ ले सकते थे, लेकिन ये बहुत महँगा पड़ता हमें। तो इसलिए फैसला किया कि पैसे बचाओ और हाईवे से ही इसको इस पिक्चर को खींच लो। तो यहाँ लोग देख रहे हैं, कुछ लोग ड्रोन भी उड़ा रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, और लेक के किनारे लोग मस्ती कर रहे हैं। तो खैर इसका कुछ नहीं है, हमने ऐसी अपनी बहुत सुंदर सुंदर लेक्स देखी हैं। सोकर लेक है, पेंगोंग लेक है। तो इस समय तो Kazakhstan चलें जल्दी से, उसकी एक्साइटमेंट ज़्यादा है, इस लेक की एक्साइटमेंट कम है। लेक देखने के बाद हम एक और खूबसूरत व्यू पॉइंट पे आए। क्या खूबसूरत वैली है यार, देखो, और वो ब्रिज देखो, मस्त लग रहा है दोस्तों यार, एकदम मस्त। कैसे ही ऐसा लग नहीं रहा कि पहाड़ों के अंदर घुस जा रहे हैं हम, छेदे में दो, जैसे चूहा घुसता है बिल में, ऐसे हम घुसेंगे इस बिल के अंदर। तो ये ब्रिज बहुत ही बढ़िया लग रहा है, वैली बहुत अच्छी लग रही है, हवा ठंडी ठंडी चल रही है। और इस समय का ऑल्टीट्यूड मैं नहीं बता पाऊंगा, घड़ी गाड़ी में रखी है, लेकिन ज़्यादा ऑल्टीट्यूड नहीं है। धूप बड़ी अच्छी है, लोग अपना टी शर्ट में ही घूम रहे हैं। तो आपने देखे नज़ारे एक खूबसूरत, यहाँ से एक कच्ची सड़क नीचे भी जा रही है, मज़ा तो उसमें आएगा ऑफ रोडिंग करने में, लेकिन क्या करें, शायद हम नहीं जा पाएंगे वहाँ पे। यहाँ पे प्री वेडिंग शूट चल रही है, तो ये सीन हमें इंडिया में भी बहुत देखने के लिए मिलते हैं, तो ये चाइना में भी आप देखिए प्री वेडिंग शूट। Are asking कि घोड़े पे आओ, सवारी करो दस युआन के लिए, तो ये पोज दे रहा है आपको। दोस्तों अभी हमने दो व्यू पॉइंट देखे, एक लेक देखा और एक हमने ब्रिजेस देखे ऊपर से खड़े होके वैली के अंदर, तो काफ़ी खूबसूरत लग रहे थे। आज हम Kazakhstan border पे पहुंच जाएंगे, तो करीब अभी 80 किलोमीटर दूर और बचा है। तो एक बारी वहाँ पे होटल में चेक इन करके एक तो मैं आपको आज का वीडियो लॉग शेयर करूँगा, और मैं सोचा हूँ एक एक्स्ट्रा ब्लॉग बना देता हूँ जिसके अंदर मैं आपको सारा खर्चे के बारे में बताता हूँ, कितना डीजल लगा, कितना टोल लगा, कितने किलोमीटर हम चले, कौन-कौन से होटल में हम रुके। तो कोशिश करता हूँ ये सारा कंपाइल करके एक अलग से समराइज कर दूँ China portion of our India to London trip. उसके बाद हम कल Khorgos से निकल के हम जाएंगे अलमाटी, जो कि Kazakhstan का कैपिटल है, और वहाँ से थोड़ा सा अभी भसड़ है कि हम किर्गिस्तान उज्बेकिस्तान जाएंगे या नहीं जाएंगे, क्योंकि हमारा जो ग्रुप है यहाँ पे दो ऑर्गेनाइजर्स हैं, एक ऑर्गेनाइजर्स के ग्रुप, ग्रुप जा रहा है उज्बेकिस्तान, पहले किर्गिस्तान फिर उज्बेकिस्तान। हमारे यहाँ जो ऑर्गेनाइजर है उसने जो भी कहो आप, उसके लिए अब दोष देना बड़ा मुश्किल है, उसने जो वीसा हमारे लिए थे वो सात तारीख को ही एक्सपायर हो रहे हैं, तो उसके साथ जो पाँच छः लोग जुड़े हुए हैं वो नहीं जा पाएंगे, तो हमें शायद Kazakhstan में ही रहना पड़ेगा, किर्गिस्तान हम नहीं जा पाएंगे। और वहाँ से हम आगे जाके उज्बेकिस्तान में जाके वापस Kazakhstan आ सकते हैं, क्योंकि उज्बेकिस्तान का वीज़ा भी वैलिड है, किर्गिस्तान का वीज़ा हमारा एक्सपायर हो जाएगा, मतलब आज ही एक्सपायर हो रहा है।
तो ये कह रहे हैं कि अलमाटी में जाके वहाँ पे किर्गिस्तान के कॉन्सुलर सर्विसेज में जाके हम देखते हैं कि अगर हमें एक ही दिन में या आधे दिन में वो दो या तीन दिन का किर्गिस्तान का वीज़ा दे देते हैं तो हम किर्गिस्तान जाएँगे। तो ये थोड़ा वही lack of planning, lack of foresightness हो गया। तो अगर हमें मिल गया अलमाटी में वीज़ा तो हम किर्गिस्तान होके हम भी उज्बेकिस्तान जाएँगे, नहीं तो यहाँ से दोनों ग्रुप्स, दो ग्रुप डिवाइड हो जाएँगे और शायद वो आगे जाके उज्बेकिस्तान में फिर वापस मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, वो फिर समय बताएगा। तो थोड़ा बहुत अब यहाँ पे डिफरेंसेस आ जाएँगे अलग अलग दो ग्रुप्स के अंदर। खैर जो है सो है, उसका कुछ अब किया नहीं जा सकता है। तो मैं पहुँचता हूँ खरगोश और फिर मैं आपसे वापस मिलता हूँ। ये समय माउंटेनियस ड्राइव है, एकदम ये इंडिया की तरह ड्राइव लग रही है। सामने चारों तरफ़ मेरे को पाइन के ट्रीज दिखाई दे रहे हैं और उसके अंदर बहुत सुंदर रोड बनी हुई है जो बहुत सारे यू टर्न्स लेके जा रही है, क्योंकि वो जो डायरेक्ट हाईवे था ना, जो टनल्स के थ्रू होके जा रहा था, वो हमारा इस व्यू पॉइंट पे आने के कारण मिस हो गया। तो अब हम आ, मतलब यू टर्न्स वाली सड़क को लेके जा रहे हैं, अदरवाइज इनके एक्सप्रेस वे पे यू टर्न्स नहीं होते। आपने देखा ट्रक कितने लंबे लंबे हैं, तो वो ट्रक्स वो यू टर्न पे टर्न ही नहीं होंगे। तो एक्सप्रेस वे इनका ऑलमोस्ट सीधा बना होता है। तो मिलता हूँ मैं अभी आपसे अस्सी किलोमीटर के बाद खरगोश में। ऊपर जो मैं आपको व्यू पॉइंट पे खड़ा था ना, ये हाइट थी 1800 मीटर, तो रीजनेबली गुड हाइट थी, मनाली जितनी मान लो थोड़ी सी मनाली से कम। और अब हम बढ़ चुके हैं खरगोश की तरफ, that is Kazakhstan border. 365 kilometre के बाद ये हमारा दूसरा टोल आया। पहले टोल पे हमने 98 युआन दिया था, इस टोल पे कितना पैसा लगेगा अभी पता लगता है। पे 35 युआन टोल लगा है। 366 किलोमीटर के बाद ये आ गया आज का पहला और शायद आखिरी police check. Next police check आपका बॉर्डर पे ही होगा। इस समय शाम के पाँच बज के चालीस मिनट हुए। आज देखना है कि यहाँ हमें कितना समय लगेगा। कल तो दोनों पुलिस चेक पे हम पाँच से दस मिनट के अंदर फ्री हो गए थे। अब इसमें भी मेरे को आशा है कि हम उतनी ही जल्दी फ्री हो जाएँगे। पहले चेक पॉइंट पे तो हमें सिर्फ पाँच मिनट लगे थे और अब 400 किलोमीटर चलने के बाद सिर्फ अब 15 किलोमीटर बचा होगा बॉर्डर। ये दूसरा चेक पॉइंट आया है। तो क्या इतनी सारी गाड़ियाँ बॉर्डर पे जा रही हैं?
बॉर्डर चेक है।
तो क्या वो बॉर्डर पे घूमने जा रही हैं या ये भी सब Kazakhstan जा रही हैं?
क्योंकि एकदम हम बॉर्डर के पास आ गए हैं तो वहाँ पे या तो कोई बहुत बड़ा शहर है और ये लोग वहाँ जा रहे हैं, खरगोस, या ये सब लोग भी Kazakhstan जा रहे हैं। अब ये बॉर्डर या पुलिस चेक पॉइंट पे हम आ गए हैं और अब देखते हैं यहाँ कितना समय लगेगा। और ये सामने आपको जो दिख रहा है, ये है Khorgos tourist distribution centre, Khorgos tourist distribution centre. Finally Khorgos आने वाला है। अब सामने आप देख सकते हैं ऊंची ऊंची बिल्डिंगें और यहाँ से बॉर्डर 10 से 15 किलोमीटर दूर है। एग्जैक्टली कितना है वो कल सुबह पता लगेगा। अभी हम 415 किलोमीटर चल चुके हैं। हम खरगोश शहर पहुँच गए हैं और ये डिसाइड हुआ कि पहले रिफ्यूलिंग कर लेते हैं। इधर भी डीजल प्राइस कम है सेवन पॉइंट ओ फाइव और डीजल हम फुल कराएँगे।
इंजन।
इंजन टर्न ऑफ करो। हाँ, देखते हैं इसमें कितना डीजल आएगा। अभी मेरे को बताया कि Kazakhstan में डीजल सस्ता है तो मैं बोल रहे थे कि वहीं डलवा लेना। मैंने कहा यार यहीं डलवा के चलते हैं, आधी से ज़्यादा टैंकी कम हो गई है, रिस्क नहीं लेना है, चांस भी नहीं लेना है, कोई बात नहीं, थोड़े से पैसे ज़्यादा लगेंगे। साढ़े सात बजे हैं छः सितंबर और हम पहुंच गए अपने होटल वियना इंटरनेशनल होटल। शहर का नाम है खरगोस, बॉर्डर थे ये करीब पंद्रह किलोमीटर पहले है। अब मैं होटल के अंदर जाता हूँ, गाड़ी पार्किंग हो गई है। शहर कितना शांत है और कितना सुंदर है। और यहाँ बगल में ही ना यहाँ लेक भी है, मैं आपको लेक दिखाता हूँ इधर। यहाँ मतलब ये और शहरों से भी बढ़कर है, बॉर्डर के इतने पास और इतना खूबसूरत शहर, दिमाग घूम जाता है देख सोच सोच के ना। ये देखिए ऊपर घड़ी भी लगी हुई है, पाँच मिनट का फ़र्क है। और यहाँ रेस्टोरेंट में बाहर बैठने का भी ऑप्शन है। ये देखिए कितनी सुंदर लेक है, पिजन्स हैं वाइट कलर के यहाँ पे, पब्लिक टॉयलेट भी है इधर। It's a nice place. एक बच्चा है छोटा, ये किताब देखो कितनी बड़ी मार्बल की, कौन कौन पढ़ा पढ़ना चाहेगा इस बुक को। तो कितनी नीट एंड क्लीन है। ये होटल का व्यू इधर से भी देखिए आप। ये होटल वियना का रिसेप्शन है, कितना सुंदर रिसेप्शन है। रूम की कीज डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं, कल का प्रोग्राम बताया जाएगा, उसके बाद हम रूम पे जाएंगे। जिनको जूस पीना है या ग्रीन टी पीनी है वो सामने जाके वहाँ पी सकते हैं। ये खड़े हुए हैं बाबू राम जी और ये बाकी पार्टिसिपेंट्स हैं। और अभी यहाँ पे की डिस्ट्रीब्यूशन के बाद हम जाएंगे रूम में। आज रूम नंबर मिला है एट सिक्स वन टू। ये रूम भी देखिए, सारे मेरे को लगता है होटल्स के यहाँ के जो कंस्ट्रक्शन है ऑलमोस्ट सिमिलर है। और ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो ये ट्विन बेड्स हो गए, सोफ़ा, इसके अंदर वो ह्यूमिडिफायर है, this helps in the night. कितना अच्छा इनका ये चेस्ट ऑफ ड्रॉर्स है। और ये वॉशरूम है, इसमें कर्टन डला हुआ है, इसमें एक एक्स्ट्रा लुकिंग ग्लास दिया हुआ है। वॉशरूम पहले से थोड़ा बड़ा है और ये शावर एरिया है। So this hotel is slightly better, लेकिन यहाँ पानी की बॉटल्स यहाँ रखी हैं, देख लीजिए। और पीछे बहुत सुंदर पेंटिंग है। और वाह, देखो आज मेरे को बाई चांस लेक व्यू वाला रूम मिला है। खैर फ़र्क क्या पड़ता है, सुबह सुबह तो हम निकल ही जाएंगे और थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा, लेकिन फिर भी चलो लेक व्यू वाला रूम मिला है यहाँ पे। और ये विंडो हम पूरी नहीं खोल सकते हैं, इन्होंने ऐसे दिया हुआ है कि बस आप इतना ही खोल सकते हो। तो आपने रूम देख लिया है, अब मैं जाता हूँ अपना बाकी सामान लेके आता हूँ। So it's a nice room, so I go down and get my luggage. दोस्तों आप खरगोस शहर को देखिए, सबसे ज़्यादा खूबसूरत है जितने भी शहरों में आप गए। अब मैं जा रहा हूँ गाड़ी वॉश कराने, आगे कैप्टन की गाड़ी जा रही है जायलो, जिसको बहुत लोगों को देखने का मन है, तो जब कभी मौका मिलेगा तो मैं आपको जायलो कार दिखाऊंगा। गाड़ी में बैठी है चाइनीज़ गाइड शेलॉन और वो रास्ता बता रही है। तो मैं तो अपना लगेज निकालने आया था, तो वैसे ही देखा, मैंने कहा आप कहाँ जा रहे हो, बोला गाड़ी वॉश कराने। तो मैं सोच रहा हूँ कि 15 अगस्त को लेके मैं दिल्ली से गाड़ी को निकला था और इतने कीचड़ स्लश सारा रसुआगढ़ी वाले रास्ते में तो ये पूरा कीचड़ में नहा गई थी, तो इसको आज वॉश करा लिया जाए। जैसे ये शहर सुंदर है वैसे इस गाड़ी को भी सुंदर बनाया जाए। लैंपोस्ट देखिए दोस्तों, यहाँ के भी लैंपोस्ट, हर शहर के अलग डिज़ाइन है लैंपोस्ट के। मुझे लगता है पूरा डिपार्टमेंट बना के रखा हुआ है चाइनीज़ वालों ने लैंपोस्ट डिज़ाइन करने के लिए। बट ओवरऑल शहर देखो कितना क्लीन है यार, मेरा तो दिल आ गया है शहर पे। पॉपुलेशन लगता है कम है और शहर की खूबसूरती बहुत ज़्यादा है। क्लीनलीनेस देखो, मेरे को नहीं पता अब यूरोप और फ्रांस और लंदन का क्या हाल रहेगा, लेकिन ये तो बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। प्लांट्स देखिए सेंट्रल वर्ज पे, तो मैंने पहले भी आपको दिखाए थे, अब थोड़ा क्लोजली देखिए आप। तो ये कैप्टन की गाड़ी तो ज़्यादा ही तेज जा रही है और मेरे बीच में आ गई एक दूसरी गाड़ी पॉर्शे। हाँ हाँ, तो अभी हमारा लेफ्ट टर्न रेड है, वो ज़्यादा है। अभी जो इससे पहले शहर था ना Kyutun, और उससे उससे पहले था टरपन, उससे पहले था हामी, उससे पहले था डुहांग, डुहांग से पहले क्या था मैं भूल गया, शायद सगास्टे भी था बीच में, लासा भी था, कुछ शहर के नाम मैं भूल गया हूँ, लेकिन उन सब में से ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत है, सबसे ज़्यादा क्लीन है। अब मेरे को लेना है लेफ़्ट टर्न। कितना बढ़िया पॉजिटिव वाइब्स है यार, एक साफ शहर को देख के कितना अच्छा लगता है। मेरे को लगता है मैं ये राइट साइड में पुलिस स्टेशन है और मार्केट की तरफ टर्न लेना है और ये मैं घुस गया यहाँ पे। Let's see car washing किधर हो रहा है। अरे यार यहाँ चार सरिये निकले हुए अभी खंबे के सड़क में, इसके ऊपर टायर चला जाए तो शायद पूरा फट ही ना जाए। छोटी सी प्यारी सी मार्केट है ये। अब कार वॉश यहाँ कहाँ हो रही है? शेलॉन ने भी मेरे ख्याल से ना अपने मैप में देखा होगा। वॉशिंग के लिए लग गए हैं जाइलो भी और हाइलेक्स भी, और हाइलेक्स के ऊपर लाइटें भी जल गई हैं, जाइलो वाले में लाइट नहीं जली। और ऐसा लगता है यहाँ सेल्फ सर्विस है, आपको खुद ही वॉश करना पड़ेगा। शेलॉन ट्राई कर रही है कि कैसे इसको ऑन करना है पानी के बुछार को, और या कोई बंदा आएगा जो इसको स्टार्ट इसको करेगा। तो इसको हम देख रहे हैं, ये she is calling somebody, नहीं तो हमें खुद ही धोनी पड़ेगी इसको, बाहर बाहर से धो लेते हैं, कम से कम मिट्टी तो उड़ा देते हैं, लेकिन वो बंदा आ जाए तो ज़्यादा अच्छा है, वो बढ़िया से धो देगा। क्या बोलते हो श्रीनिवास सर?
हाँ सर।
नहीं तो हम भीग भी जाएंगे, पता है।
हाँ?
We'll get wet also, shoes and pant ना।
हाँ। Leather shoe.
या it's better that he comes and cleans it.
Sanjay is washing cars. This is the first washing in his life. Now it's shining. He is very hardworking. Yeah. You do a very good job. You done very, very good job. Got a very clean car.
तो ज़िंदगी में पहली बारी मैंने अपनी गाड़ी धोई है ठीक से, मतलब वैसे तो क्लीन करते हैं लेकिन घर में होते हैं लोग धोने के लिए। और ये देखो मैंने इसको धो के फिर फोम लगा के फिर वॉश करके फिर इस पर कपड़ा मारा, लेकिन अभी थोड़ी कमी बाकी लग रही है, टायर्स वगैरह रिम वगैरह क्लीन नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने इतना कर दिया। मैं अभी अंदर से कपड़ा लेके आता हूँ, इसको थोड़ा और साफ़ करता हूँ। तो यहाँ पे ना सेल्फ क्लीनिंग है। Shalon, we have to pay anything for this? How much? Ten yuan हमें यहाँ सेल्फ पे करना है। How do you pay?
ओके बाय इंटरनेट तो ये देखो अभी मैं अंदर से एक कपड़ा लेके आता हूँ थोड़ा सा इसको और साफ़ करता हूँ। आज हम हैं खरगोश शहर में और शाम के इस समय बजे हैं नौ बज गए हैं और देखिए क्या खूबसूरत शाम है क्या खूबसूरत मौसम है और ये चाइना की आज हमारी आखिरी शाम है। तो शैलॉन जैन साहब और बाबूराम जी के साथ हम थोड़ा सा पार्टी कर रहे हैं अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो। तो थोड़ा बहुत हमने खाने के लिए मंगाया है ये श्रेडेड पोटैटोज़ है ये तो वो है आपका भुट्टा है और ये कुछ सब्ज़ी है बीन्स हैं ये। और आप नज़ारे देखो नज़ारे देखिए आप दोस्तों क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। लाइटें देखो बिल्डिंग के ऊपर जो चमक रही हैं ये पैसेज है इसके ऊपर लाइट है यहाँ भी अभी मैं जाता हूँ देखता हूँ। और ये बिल्डिंग देखो सामने क्या मस्त लग रही है। और ये देखिए तो अभी तक जितने शहर गए हैं ना हमने डुंगा डुन हुआंग हो गया टर्पन हो गया सिगास्ते हो गया हामी हो गया उन सबसे ये अच्छा है। और कितना पास है Kazakhstan यहाँ से सिर्फ़ पंद्रह किलोमीटर दूर बॉर्डर है सुबह हमें नौ बजे निकलना है। और कल हम लेट नहीं हो सकते ऐसा हमको बताया गया है। तो देखिए कितना बढ़िया है। और पता है हमारा होटल कौन सा है? मैं दिखाता हूँ आपको। ये रेस्टोरेंट है और ये ऊपर होटल है। ये देखिए जो लाइटें जल रही है ना ये होटल है। तो ये हमारी चाइनीज़ गाइड है शैलॉन। एंड और ये हमें सर्व कर रहे हैं। ये ये बाबूराम जी है। इनके बाल ना पूरे सफ़ेद हो गए। मैं कब से बोल रहा हूँ काले कर लो दस साल जवान लगेंगे। हम सबसे ज़्यादा स्मार्ट यही हैं। और ये शैलोन है। शैलोन से hi to my viewers.
Hi, hello. Enjoy the meal.
Hello. Enjoy. They are not enjoying, we are enjoying our meal. They will also enjoy by looking at us. तो दोस्तों आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा क्या वाइब्स है यार। ये देखो सामने बिल्डिंग देखो और ये कलर चेंज हो रहा है इसके अंदर। देखो ब्लू आ गया अभी रेड था जैसे मैंने आपको दिखाया उस समय रेड था अभी ब्लू आ गया। अब शायद दो ही कलर है या और भी ज़्यादा कलर है देखना पड़ेगा। और ये बिल्डिंग ये बिल्डिंग अभी आपको दिखाया था लेकिन फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि है ही इतना सुंदर ये। तो चलो अब मैं अपनी पार्टी शुरू करता हूँ। पार्टी तो अभी शुरू हुई है। खरगोश कितना खूबसूरत शहर है और चाइनीज़ लोग पूरा दिल जीत लिया है मेरा। अभी बहुत I am so happy being here. क्या मौसम एकदम परफेक्ट वेदर है, ना ठंडा है ना गर्म है और पोल्यूशन बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ मेरे को कम लोग सिगरेट पीते हुए दिखाई दे रहे हैं। एंड जस्ट लुक क्या लग रहा है इसके अंदर ना वॉक करते हुए। ये देखो दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है। और नीचे लेक है। अरे यहाँ some there are some people here on the side. तो जितने चाइना के शहर हमने देखे हैं ना अभी पिछले दिनों में, उन सबसे ज़्यादा अच्छा है। और कल हम जा रहे हैं छोड़ के इस प्यारी जगह को और Kazakhstan जा रहे हैं, तो हो सकता है वहाँ इससे भी सुंदर नज़ारे मिले हमें देखने के लिए। दोस्तों बस ये लास्ट क्लिप है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब इसके बाद मेरे को रूम पे जाना है और आपके लिए वीडियो रेडी करना है, उसमें लगेंगे दो तीन घंटे और ऑलरेडी पौने ग्यारह बज गए हैं और मेरा डिनर भी हो गया है। और देखो कितना सुंदर है, यहाँ एक छोटा सा ना वाटर बॉडी है, लेक तो नहीं कहेंगे, और ये सीरीज ऑफ रेस्टोरेंट्स है।
कितनी कम पॉपुलेशन है यहाँ और ज़ीरो पोल्यूशन है और क्या वाइब्स है, बहुत सुंदर। तो चाइना ओवरऑल दोस्तों मेरे को बहुत अच्छा लगा। सबसे अच्छा यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर तो लगा ही, आपके हाईवेज भी लगे, क्लीननेस भी लगी, लेकिन उन सबसे ज़्यादा अच्छे थे यहाँ के लोग। बहुत स्वीट लोग हैं, बहुत ऑनेस्ट लोग हैं, बहुत पोलाइट लोग हैं। और ये ऑटो ऑटो तो मैं नहीं बैठा, टैक्सी वाला गए और जो शॉप पे सामान बेच रहे हैं, कोई आपको चीटिंग नहीं करने के लिए बैठा है, सब बिल्कुल ऑनेस्टली अपना काम कर रहे हैं। कभी कभी तो अपनी जेब से ही वो पैसे आपके लिए खर्च कर देंगे। टैक्सी वाला कभी आपके पास नहीं भी हो पैसे ना, वो पैसे भी नहीं लेगा आपसे। अगर छोटा मोटा डिस्टेंस आपने ट्रेवल किया तो आप इमेजिन कर सकते हैं और कितना सेफ आप यहाँ महसूस करते हैं। यूरोप में ऐसा नहीं है, लोग मेरे को बता रहे हैं, मैं तो कभी यूरोप गया नहीं हूँ इससे पहले। यूरोप के अंदर है बेईमानी है, लूट खसोट है, मगिंग है, आपके बैग छीन लेंगे, आपका बैग चोरी कर लेंगे, ऐसा सब मेरे को बता रहे। वो तो आप जाने के बाद पता लगेगा। लेकिन यहाँ सब लोग डेड ऑनेस्ट हैं, बहुत सिक्योरिटी है, मतलब पुलिस नहीं आपको दिख रही है और किसी ने हैरेस नहीं किया, किसी चेक पॉइंट पे किसी ने हैरेस नहीं किया, किसी पुलिस चेक पॉइंट पे किसी ने हैरेस नहीं किया। और टोल पे कितना स्माइलिंग लोग बैठे होते हैं और आपको इतने प्यार से टोल लेते हैं, आपको बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों ज़रूर कभी आपको मौका मिले चाइना ज़रूर आना, रोड से मत आना, फ्लाइट से आना, लेकिन आना ज़रूर, बहुत अच्छा लगेगा आपको, मैं पक्का बता रहा हूँ आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल सुबह। गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब्बा खैर, और सब मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, सबको राम राम।